हम अभी jantar-mantar पे हैं और jantar-mantar पे जैसा कि आप देख रहे हैं कि gorkhaland की मांग करने वाले लोग पिछले कई दिनों से अनशन और धरने पे हैं। ये जगह दिल्ली का जो jantar-mantar है वो तमाम उन लोगों के लिए जो अपनी मांग, अपनी डिमांड सरकार को किसी भी तरीके से पहुंचाना चाहते हैं, यहाँ जुटते हैं, बैठते हैं, अनशन, प्रदर्शन, धरना करते हैं। आप बताइए कितने दिनों से आप लोग यहाँ पे धरने पे हैं?
8 तारीख जून को जो अतिक्रमण हुआ था, उस दिन के बाद हमने 2 दिन के बाद हमने ये दिल्ली में उसी gorkhaland के उसमें हम कन्वर्ट हो गया। ये डिमांड gorkhaland का जो सदियों से चली आ रही है, 100 साल से भी ऊपर की बात हो गई अब। उसी चीज़ को लेके हम यहाँ दिल्ली में jantar-mantar में 96 डे आज हो चुका है। और हमारे जो रिले अनशन है, यहाँ हमने बोर्ड लगा रखा है कि 66 दिन तो हमारे रिले अनशन चल रहा है दिल्ली में।
अच्छा, अभी थोड़ी देर पहले मैं देख रहा था कि आप लोग यहाँ पे पूजा कर रहे थे और बाकी यहाँ पे कुछ डेड बॉडी के सिंबॉलिक वो आपने रखे हुए थे आप लोगों ने, वो क्या था?
हम लोगों को बताने की कोशिश कर रहे थे दार्जिलिंग में ये है 3 महीने में जो अभी 3 महीने से ऊपर हो चुका है ये हमारे जो ये स्ट्राइक 3 महीने के दौरान में वहाँ के जो टीएमसी सरकार ने पुलिस को लगवा के, एडिशनल फोर्सेस लगा के, सीआरपी पैरा मिलिट्री फोर्सेस को लगवा के अभी गांव गांव घरों में ज़बरदस्ती ये लोगों को मतलब गुंडागर्दी कर रहा है। उसी 3 महीने के दौरान ये हमारे अभी अभी हमने यहाँ रखा था 10, हमारे ये शहीद है हमारे gorkhaland के लिए, इनको गोली मार के इनको हमने वो उनके टीएमसी सरकार के पुलिसों ने इनका हत्या कर दिया। तो लोगों को हम यहाँ बता रहे कि दार्जिलिंग में ये हो रहा है।
दिल्ली के jantar-mantar पे इतने लोग प्रदर्शन पे बैठे रहते हैं, डेली कुछ ना कुछ प्रदर्शन चलता रहता है, आप भी बैठे हैं पिछले 65 दिनों से, तो क्या उम्मीद है आप लोगों को?
हमें उम्मीद है क्योंकि हम यहाँ से हम गृह मंत्रालय जो है राजनाथ सिंह जी उनके भी बातचीत चल रहे हैं, हमारे वहाँ से लोग भी आ रहे हैं, हम भी कोशिश कर रहे हैं। बाकी दूसरे मंत्रालय उनसे भी हम बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ से हम वहाँ दार्जिलिंग में नेट बंद है, पूरी तरह से बंद है, ममता सरकार ने सब कुछ बंद कर रखा है। तो आपस में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है उनको नहीं पता लगता।
तो ये जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि लोग यहाँ gorkhaland को लेकर के भी दिल्ली के jantar-mantar पे प्रदर्शन कर रहे हैं और इनको उम्मीद है कहीं ना कहीं कि इनकी आवाज़ सुनी जाएगी और अलग gorkhaland की जो इनकी मांग है वो सरकार तक और जो सरकारी एजेंसियां हैं उन तक पहुंच पाएगी। आप कुछ कहना चाह रहे हैं इस बारे में?
हाँ, ये मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी तक 3 महीना हो चुका है, इससे भी ज़्यादा हो चुका है और 96th day अभी आज है जो स्ट्राइक है वहाँ पर, और अभी तक कोई ख़ास कोई कदम सेंटर से भी नहीं आया है और स्टेट गवर्नमेंट से भी कुछ खास हमें मिले नहीं है वो।
क्या है, हम दिखाना चाहते हैं कि कैसे gorkhaland को लेकर के दार्जिलिंग में जिस तरीके का प्रदर्शन हुआ और जिस तरीके की हिंसा पूरे देश ने देखी है, उसकी एक झलक, उसकी एक शांतिपूर्वक झलक आप jantar-mantar पे देख रहे हैं। ये देखिए, अनिश्चितकालीन धरना, भूख हड़ताल है इनका, अनशन 96 दिन से, भूख हड़ताल 65 दिन से। जी हाँ, मैं इनसे बात कर रहा था, पिछले 65 दिनों से ये भूख हड़ताल और अनशन दिल्ली के jantar-mantar पे चुपचाप चल रहा है। आप में से बहुत से लोगों को इसकी जानकारी भी नहीं होगी, लेकिन ये हर दिन सुबह के 10 बजे यहाँ पे अपना अनशन और धरना प्रारंभ करते हैं, शुरू करते हैं। और जैसा कि बता रहे थे कि शाम के 6 बजे जनगण मन के साथ ये अपने धरने का, अपने दिन की समाप्ति करते हैं। यहाँ पे तिरंगा है, इनका जो ये पंडाल है जहाँ पे ये लोग बैठे हैं उसके ऊपर तिरंगा है और उसके नीचे पिछले 65 दिनों से ये लोग अपनी मांग, अलग gorkhaland की मांग को लेकर के दिल्ली के jantar-mantar पे बैठे हुए हैं।